विश्व भर में 7 जून को खादी सुरक्षा दिवस मनाया गया और दिसमबर 2018 को संयुक्त राष्ट संग द्वारा 7 जून को खादी सुरक्षा दिवस गोशित किया गया था इसी क्रम में संयुक्त राश्ट संग द्वारा अयोजितिस कारिक्रम की थीम खाद सुरक्षा सबका दायत रखी गई है जीवन को स्थाई बनाने रखने के लिए और अच्छे स्वास के लिए सुरक्षित और पोशड युक्त भोजन की महतपूर भूमिका के बारे में भी लोगों को जागरुक किया गया है खेट से लेकर खाने की टेबल तक आने वाले खाद पदार्तों की सुरक्षा करने के लिए हर किसी की जिम्मेदारी और दायत्व होता है इसी क्रम में लखनव विश्व विद्याले में विश्व खाद सुरक्षा दिवस का आयूजन किया गया कारिक्रम में मुख्य आते थी खाद सुरक्षा और आसदि प्रशासन विभाग की अपर मुख्य सचीव डॉक्टर अनीता भडनागर जैन रही कारिक्रम का शुभारंब दीप्रज्वलन के साथ हुआ कारिकर्म में मौजूद अपर मुख्य सचीव डॉक्टर अनीता भडनागर जैन ने बताया कि वर्ष भर में लगबग 6 करोण लोग खाद्य जनित वीमारियों से ग्रसित होते हैं अर्थाद 10 में से एक व्यक्ति वर्ष में एक बार अवश्य इसका शिकार होता है खाद्य सुरक्षा को मुख्यधारा में लाने के लिए विश्व स्वास्ते संगठन लगातार प्रयासरत है इसके लिए छेत्री स्तर पर समाज के सभी वर्गों को उनके दायतियों के प्रती जागरूप करना जरूरी है इसके लिए 6-3 इस्तर पर समाज के सभी वर्ग के लोगों को जागरूख होना जरूरी है विभिन सदस से, साथी साथ व्यपार से संबंदित, प्रतिष्ठानों से संबंदित, विभिने खाद कारूबारी जिसमें की बड़े भी छोटे भी, ठेले वाले जो भी खाने का सामान ठेले पर बेचते हैं, सभी लोगों को यहाँ पर बुलाया गया और इसका उदेश ही ये था कि खादी सुरक्षा हम सब की साजा जिम्मेदारी है कारिकर में विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस का आउचित बताया गया साथ ही विश्व व्यापी खाद्य अपमिशन की समस्या के निदान के लिए प्रदेश तरकार द्वारा लगातार किये जा रहे प्रयासों को भी गिनाया गया सभी के सामोहिक जिम्मेदारी है खेट में जो चीज बुई गई उसमें कितना पेस्टिसाइड डाला गया इसके संबन में लोगों को जाग रूपता हो साथी साथ जब कोई खाद्य पता दिखता है मान दीजे किसी दुकान में आटा बेक रहा है मसाले बेक रहा है तो ये दुकानदार की भी जिम्मेदारी है कि उसके पीछे लेबिल पर ये जरूर चेक करें कि उसमें जो भी उसको निर्मान कर रहा है उसका रिजिस्ट्रेशन नमबर हो क्योंकि कई ऐसे जो कभी-कभी मिलावटी समान पकड़े जाते हैं उसमें ठीक से रिजिस्ट्रेशन नमबर नहीं होता पता नहीं होता एक्सपायरी नहीं होती तो ये विविन बिंदू चेक करने के आवशकता है उनको देश भर में कुपोशन और भुकमरी की समस्या के निदान के लिए चलाई जा रहे कारक्रम के जरिये इसे रोकने का प्रयास जारी है इसी क्रम में खाद सुरक्षा सबका दायत्र की धीम के साथ अथक प्रयास कर लोगों को जागरूप करने का काम जारी है